नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आज मैं आपको जो खबर बताने जा रहा हूं उसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे और आपको आज अंदाजा लग जाएगा कि भारत टेक्नोलॉजी के मामले में कितनी एडवांसमेंट कर चुका है। दरअसल अब से तीन दिन पहले भारत ने Indian Institute of Science Bengaluru में एक बहुत ही शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर को इंस्टॉल कर दिया है। और ये कितना शक्तिशाली है, भारतीय इतिहास में आज तक जितने भी सुपर कंप्यूटर बने हैं, भले वो किसी प्राइवेट कंपनी के पास हो, भले वो भारत की सरकार के पास हो, उन सब में ये सुपर कंप्यूटर सबसे शक्तिशाली है और इसका नाम है परम प्रवेगा। और इसकी ताकत का अंदाजा इस बात से लगाइए कि ये एक सेकंड में 10 लाख अरब ऑपरेशन अंजाम दे सकता है। जी हाँ, आपने सही सुना, 10 लाख अरब ऑपरेशन एक सेकंड के अंदर। इतना ज्यादा शक्तिशाली ये कंप्यूटर है। लेकिन अब आप कहेंगे कि जब भारत ने इतना शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर बनाया है तो जरूर ये कुछ महत्वपूर्ण काम ही करता होगा। तो आपने बिल्कुल सही सोचा। इस वीडियो में आगे मैं आपको वही काम बताऊंगा, साथ ही इसकी स्पेसिफिकेशन भी जानेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को तुरंत शुरू करते हैं और सबसे पहले जानते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन। तो देखिए, इस सुपर कंप्यूटर के अंदर जो सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किया गया है और जो ज्यादातर कंपोनेंट है वो भारतीय हैं। इवन आज तक जितने भी सुपर कंप्यूटर भारत ने बनाए हैं उसमें ये सबसे ज्यादा भारतीय है। लेकिन कुछ ऐसी क्रिटिकल टेक्नोलॉजी है जो भारतीय कंपनियां नहीं बनाती, जैसे कि जीपीयू, इसके अलावा सीपीयू के कुछ हिस्से। तो उसमें हमने अमेरिका की दो कंपनियों की मदद ली है। एक है एनवीडिया जो जीपीयू बनाती है, दूसरी है इंटेल जो सीपीयू के उन महत्वपूर्ण हिस्सों को तैयार करती है। बात करें इसके टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की, तो इसमें 11 लॉगिन नोड हैं, दो फायरवॉल नोड हैं, चार मैनेजमेंट नोड हैं और इसके अलावा दो मास्टर नोड इसमें दिए गए हैं। और इस सुपर कंप्यूटर में चाहे एक छोटी से छोटी पिन हो या कोई बड़ी से बड़ी टेक्नोलॉजी हो, हर एक चीज स्टेट ऑफ द आर्ट लगाई गई है। Top of the line technology का इसमें इस्तेमाल किया गया है और इसी वजह से इसकी जो क्षमता है तीन दशमलव तीन पेटाफ्लॉप्स है, यानी कि 10 लाख अरब ऑपरेशन प्रति सेकंड। और इस सुपर कंप्यूटर को बनाने का मेन मकसद क्या है, क्या ये काम करेगा? तो देखिए, इसका कोई एक काम नहीं होगा, ये भारत को अलग-अलग सेक्टर में बहुत आगे ले जाएगा। जैसे कि दवाइयों की खोज में इसका अहम योगदान होगा कि ये सुपर कंप्यूटर बहुत तेज है, तो जो दवाइयों की रिसर्च होती है ये उसे काफी जल्दी कंप्लीट करके हमें नतीजे दे देगा। मान लीजिए अब से पांच साल बाद, दस साल बाद भगवान ना करे कोई नया कोरोना जैसा वायरस आता है, तो कुछ ही महीनों के अंदर हम इस सुपर कंप्यूटर की मदद से उसकी दवाई तैयार कर लेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा फायदा होगा। इसके अलावा मौसम की सटीक भविष्यवाणी हम कर पाएंगे। ये हमें पहले ही बता देगा कि जी इस इलाके में हवाएं इस रफ्तार से चल रही है, वहां पर सुनामी आ सकती है, बाढ़ आ सकती है, ऐसे में उन इलाकों से हम लोगों को निकाल कर लाखों जिंदगियाँ भी इसकी मदद से बचा पाएँगे। ये तो बस एक छोटी सी शुरुआत है। इसकी मदद से भारत बहुत सारे अलग अलग काम करेगा, जैसे कि हाइपरसोनिक व्हीकल हो गया, इसके अलावा जो विमानों के इंजन हो गया, इन्हें एनालाइज करना, पूरे देश में कम्युनिकेशन फैला हुआ है उसे ऑर्गेनाइज करना, ऐसे ही ढेर सारे ये काम कर सकता है और बहुत ही आसानी से, और इसीलिए भारत ने काफ़ी पैसा इसमें इन्वेस्ट किया है। तो भारत की इस बड़ी उपलब्धि पर आपका क्या मानना है, कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you very much for watching video.